मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज का जो हमारा डिस्कशन एजेंडा है वो change management का टॉपिक है, ठीक है, टाइप ऑफ चेंजेस है, ठीक है। आ, हम इसको नेचर ऑफ चेंजेस भी कह सकते हैं जो कि स्क्रीन पर गिवन है, आप लोग देख सकते हैं। सबसे पहले है प्लान चेंज, फिर उसके बाद है Unplanned Change, फिर उसके बाद है Incremental Change, फिर उसके बाद है Transformational Change. ओके, हम वन बाय वन इसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहला है Planned Change। Planned Change को हम डिस्कस करेंगे। It is also called proactive change, यानी ये एक प्रोएक्टिव चेंज है। It is proper intentionally change, यानी ये एक इंटेंशनली चेंज होती हैं जिसमें जो मैनेजमेंट है, ठीक है, बिफोर चेंज, यानी वो बाकायदा तौर पर वो चेंज लाने से पहले, वो तीन महीने पहले, चार महीने पहले या फिर एक साल पहले वो चेंज के बारे में प्लान करते हैं कि भाई हमने ये ये चेंजेस लेकर आनी है अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, चाहे वो पर्सनल हो, चाहे in terms of human resource हो, चाहे in terms of physical resources हो, ठीक है, या फिर जो है ना स्ट्रेटजी चेंज करनी हो, विजन चेंज करना हो, ठीक है, ये सब। तो ये Planned Change हम इसको कह सकते हैं, ठीक है। When management is going to the transitioning of individual, group of people and organization as well according to the plan, ठीक है। इससे मुराद ये है कि जो मैनेजमेंट है वो ट्रांजिशनिंग करे according to the plan, individual की ट्रांजिशनिंग करे या फिर ग्रुप ऑफ पीपल की ट्रांजिशनिंग करे या फिर ऑर्गेनाइजेशन की ट्रांजिशनिंग करे, ठीक है, अकॉर्डिंग टू द प्लान हम उसको कंसिडर करेंगे कि ये Planned Change है। ओके, आप लोग एक बात याद रखें कि जब भी चेंज की बात हो रही हो तो ज़रूर ट्रांजिशनिंग होगी, करंट स्टेट और फ्यूचर स्टेट के दरमियान जो है इंडिविजुअल की ट्रांजिशनिंग होगी, ठीक है, ग्रोथ होगी, ठीक है, तो हम ये कंसिडर करेंगे कि ये Planned Change है। ओके, कि जब जो है मैनेजमेंट जो है वो अकॉर्डिंग टू द प्लान चले। ओके, सेकेंड नेचर है या फिर हम टाइप कह सकते हैं, वो है unplanned change. It is also called reactive change, यानी ये रिएक्टिव चेंज भी है, ठीक है। It is not intentionally change, यानी कोई इंटेंशनली चेंज नहीं है ये, ठीक है, जिसके जिसके लिए आप जो है वो प्लान करते हैं दो महीने पहले, तीन महीने पहले, ठीक है, जो भी चेंज लेकर आता है उसकी कोई इंटेंशनल नहीं होती है, लेकिन वो चेंजेस लेकर आते हैं, ठीक है, ये कुछ इवेंट की वजह से। Okay, this change occur due to some events, okay, development या new circumstances that might be arisen. Okay, यानी इवेंट से ऐसे कि कुछ इवेंट अगर हो जाते हैं तो चेंजेस आ जाती हैं, जैसे कि आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर आग लग गई या फिर कोई ज़लज़ला आ गया आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है, आप क्या करते हैं, मतलब काफ़ी डैमेज हो जाती हैं आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। ओके, तो उस सूरत में आप क्या करते हैं, आप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो है वो चेंजेस लेकर आते हैं, न्यू मशीनरी को हायर करते हैं, जितने भी डैमेज होता है, ठीक है, तो वो सब आ जाते हैं, ठीक है। जैसे कि कोविड की एग्जांपल हमारे सामने है, ठीक है, बहुत सी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन जो थी वो तैयार नहीं थी, ठीक है, तो उन्होंने काफ़ी जो है वो चेंजेस लेकर आई थी अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है। कुछ पर्सनल को उन्होंने डाउन साइज़ किया था, यानी जो है फायर किया था, ठीक है, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ठीक है, ये था। और कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसी थी कि वो जो है घर से ही वो अपनी जो एक्टिविटीज़ थी, अपनी जो टास्क थे वो परफॉर्म कर रहे थे, ठीक है। ये ऐसी चेंजेस जैसे कि हम हमारे सामने ऑनलाइन क्लासेस की एग्जांपल है, ठीक है, जैसे कि कॉलेज, यूनिवर्सिटी या स्कूल, ठीक है, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है चेंजेस लेकर आए, ऐसे चेंजेस के हम घर में क्लासेस लेते थे, ठीक है, घर में ही हम क्लासेस लेते थे, ठीक है, तो वो क्या था, तो वो चेंजेस थी जो कि ऑर्गेनाइजेशन, क्योंकि आपका स्कूल, आपका जो कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है, वो भी एक ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है। टीचर क्या करता था, टीचर जो है वो ऑनलाइन बैठ के हमें पढ़ाता था, ओके। या फिर डेवलपमेंट हो जाती है, कोई न्यू मशीनरी आ जाती हैं, ठीक है, कोई न्यू मशीनरी आ जाती है, कोई बहुत ज़्यादा जो है वो डेवलपमेंट हो जाती है, मार्केट मार्केट में आ जाती हैं कोई टेक्नोलॉजी, ठीक है। जैसे कि हम एग्जांपल ले सकते हैं कि एआई की टेक्नोलॉजी अभी आई है रिसेंटली, ठीक है, तो काफ़ी जो ऑर्गेनाइजेशन है उन्होंने क्या किया, उनको अडेप्ट कर लिया, ठीक है, वो एआई को वो जैसे कि व्हाट्सअप ने अभी रिसेंटली ऐड कर लिया, कुछ दिन हो गए हैं अभी, ठीक है, एआई को ऐड कर लिया व्हाट्सअप में, फेसबुक में, ओके, तो वो भी हमारे सामने है वो एग्जांपल, ठीक है। यानी डेवलपमेंट से मुराद ये है कि मार्केट में अगर कोई टेक्नोलॉजी आ जाती है तो फिर वो आप जल्दी जल्दी जो है वो वो अपनी ही ऑर्गेनाइजेशन में लेकर आते हैं। अगर आप नहीं लेकर आएंगे तो आप मार्केट से बाहर हो जाएंगे, आप कंपटीशन से बाहर हो जाएंगे, ठीक है। चेंज इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, आपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर चेंजेस लेकर आनी है, लोग भी रेजिस्ट करेंगे, ठीक है, लेकिन आपने चेंजेस लेकर आनी है, ठीक है। फिर उसके बाद है थर्ड टाइप, या हम नेचर भी कह सकते हैं, incremental change. It is a gradual change. This change doesn't need to reorganization or restructuring of the organization and procedure and as well as system, ठीक है। It is easy to adapt because it is a minor change, ठीक है। ये ग्रेजुअल चेंज होता है, यानी जब छोटे छोटे स्टेजेस पर आप चेंजेस लेकर आते हैं और इस चेंज के लिए कोई ज़रूरत नहीं होती है कि आप पूरे सिस्टम को आप हिलाने की कोशिश करते हैं या रीऑर्गेनाइजेशन रीऑर्गेनाइजेशन करते हैं, पूरी स्ट्रैटेजी को चेंज करते हैं, पूरे मिशन को चेंज करते हैं, विजन को चेंज करते हैं, उस चीज़ की ज़रूरत नहीं होती है इसमें, ठीक है। या फिर आप स्ट्रक्चर, ऑर्गेनाइजेशन का जो स्ट्रक्चर होता है उसको आप चेंज करते हैं, नहीं, उसकी मतलब इस चेंज में उसकी ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है, this change doesn't need to reorganizing or restructuring of the organization and procedure and as well as system. यानी आप क्या करते हैं, आप प्रोसीजर को भी ज़्यादा हिलाने की कोशिश नहीं करते हैं, सिस्टम को भी, ठीक है, लेकिन आप माइनर सी चेंजेस लेकर आते हैं, ठीक है, कि अगर आप फॉर एग्जाम्पल एक्स तरीके से काम करते थे, अभी आप एक्स वन के तरीके से काम करते हैं, ठीक है, या फिर आप जो है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि हम कुछ लोगों से जो रोल है, ठीक है, या फिर हम छोटा सा जो छोटे छोटे लीडर्स होते हैं, हम उन्हें बड़े लीडर्स नहीं, फिर वो ट्रांसफॉर्मेशन में आ जाएगा, जो आपका बड़ा लीडर होता है जैसे कि सीईओ वगैरह हो गए, ठीक है, फिर वो बड़े लेवल में आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि आप जो है छोटे लेवल पर आप चेंजेस लेकर आते हैं, जैसे कि मैंने बताया कि आप पहले एक्स तरीके से काम करते थे, फिर अभी जो है आप एक्स वन के तरीके से काम करते हैं, ठीक है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि कुछ लोगों से रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटी ली जाती हैं, दूसरों को दी जाती हैं, ठीक है, तो ये भी हम ये कह सकते हैं, ठीक है। या फिर हम ये भी कह सकते हैं Incremental Changes में कि कुछ जो कस्टमर होते हैं वो डिमांड कर लेते हैं हमसे कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स, ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स डिमांड कर लेते हैं ऑर्गेनाइजेशन से, कंपनी से कि हमें ये ये फीचर्स चाहिए। फीचर्स को ऑर्गेनाइजेशन जो है वो ऐड नहीं कर सकती उस प्रोडक्ट में, तो फिर वो ऑर्गेनाइजेशन क्या करती हैं, कुछ लोगों को, दो तीन लोगों को वो हायर कर लेती हैं, two three two two three person को वो क्या करती हैं, वो हायर कर लेती हैं और वो आ, उस प्रोडक्ट के अंदर क्या कर लेती हैं, फीचर्स को ऐड कर लेते हैं या फिर थोड़ी और माइनर सी चेंजेस कर लेती हैं, ठीक है, या फिर प्रोडक्ट में भी हम ये कह सकते हैं थोड़ी सी चेंजेस आ जाती हैं, तो वो हम कंसिडर करते हैं करते हैं कि ये Incremental Change है, ओके। फिर उसके बाद आया फोर्थ टाइप, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि फोर्थ नेचर Transformational Change। नाम से ही जाहिर है कि बड़ी change, organizational wide change are those change in which management brings the whole change of the organization in terms of physical resources and human resources, ठीक है, यानी वो चेंज जो कि in terms of physical resources हो या फिर ह्यूमन रिसोर्सेज हो, ठीक है। फिजिकल रिसोर्सेज से मुराद कि आप जो है न्यू टेक्नोलॉजी या न्यू प्लांट को आप जो है वो एक्वायर कर लेते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लाते हैं, ठीक है, अडाप्ट करते हैं वो न्यू प्लांट को, या फिजिकल रिसोर्सेज को आप जो है प्लांट को आप एक्वायर कर लेते हैं, ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ला, लाएंगे, ठीक है, तो फिर आपको huge amount of human resource भी चाहिए होगा, ठीक है, उसको परफॉर्म करने के लिए, उस प्लांट को परफॉर्म करने के लिए, ठीक है, तो फिर यहाँ पे वो बात आ जाती है। फिर यहाँ पे आप क्या करते हैं, आप स्ट्रक्चर को रिस्ट्रक्चरिंग करते हैं, ठीक है, यानी स्ट्रक्चर को आप जो है वो चेंज करते हैं, कुछ कुछ लोगों को आप रिमूव कर लेते हैं स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर में, कुछ को आप ऐड कर लेते हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटी को, बड़ी बड़ी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी होती हैं जैसे कि फंक्शनल मैनेजर, वो उनको आप जो है अपनी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी दे दे देते हैं, या फिर उसको आप जो है न्यू लोगों को जो बड़े लेवल पे जो फंक्शनल मैनेजर जो है उनको आप हायर कर लेते हैं, ठीक है, जितनी भी पर्सनल है, ठीक है, उन्हें। And to change whole system of the organization, जैसे कि मैंने लिखा है कि होल सिस्टम को, सिस्टम से मुराद ये है कि रिस्ट्रक्चरिंग करते हैं, रीऑर्गेनाइजिंग करते हैं, अपनी स्ट्रैटेजी को चेंज करते हैं, अपने मिशन को चेंज करते हैं, अपने विजन को चेंज करते हैं, ठीक है, या फिर प्रोसीजर जो काम है उसको भी आप चेंज कर लेते हैं, जो काम का, यानी पहले आप मैनुअल चीज़ों को आप मैनुअल परफॉर्म करते थे, ठीक है, अभी आप ऑनलाइन परफॉर्म कर लेते हैं, यानी आप जो है वो ऑटोमेशन आपने अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ऑटोमेशन लेकर आए हो, ठीक है, पहले आप अपने हाथों से बनाते थे, ठीक है, अभी आपने जो है वो ऑटोमेट ऑटोमेशन से ऑटोमेशन के ज़रिए आप प्रोडक्शन करते हैं, ठीक है।